विचितर वीरे निसंतान ही मुरूत्यों को प्राप्त हो गई बले ही हो माता मगर मैं आपके लिए अपने ब्रह्म चर्य का संकल्प नहीं तोड़ूंगा क्योंकि मैंने ये प्रतिग्या आपकी संतुष्टी के लिए ही की थी उद्वीगन सत्यवती ने फिर अपने पहले पुत्रे कृष्ण द्यपायन को बुलावा बेजा जो अपने पि करने के लिए करपया एक वर्स का समय दीजिए मैं पिछले 14 साल से वन में सन्यासी के तरह जीवन व्यतीद कर रहा था मेरे बालों में लटे पड़ गई और मेरी त्वचा भी खुर्दरी हो गई है मुझे इस रूप में देखकर दोनों इस तरह डर जाएगी लेकिन सत्यव रूप देखकर इतनी निरास हुई कि जब उसने उसे चुआ तो उसने अपने आखे बंद कर ली इसलिए उसकी कोक में जो शीशु आया वे दरश्टी हिन पैदा हुआ उसका नाम दरतराश्ट रखा गया इसके बाद व्यास अंबालिका के पास गए व्यास को देखकर वे बेबीत होकर पीली पड़ गई इस संसर के फल सुरूप उसकी कोक में जो शीशु आया वे कमजोर और पीत वर्णी पैदा हुआ इसलिए उसका नाम पांडू रखा गया इसलिए पोत्रों के जनम से निरास सत्यवती ने फिर आदेश दिया अंबिका के पास दुबारा उसका नाम विदू रखा गया राजा बनने की सुयोग्य होने के बावजूद उसे दासी पुत्र होने के कारण राजमुक्ट नहीं पैणने दिया जाएगा दरतराष्ट पांडू और विदूर का पालन पोशन बेस्म ने अपने सगे पुत्रों के तरह किया बाग्या की व वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें